फरजी IPS मितलेश कुमार बीते कुछ वक्त से सुर्खियों में बना हुआ है वर्दी पहने खुद को IPS बताने वाले मितलेश कुमार की एक एक कहानी सब को खूब चौका रही है पहले मितलेश ने इस पूरे मामले में खुद को मासूम बताकर खुद को ठकी का पिडित बताया और मीडियो और पुलिस के सामने फरजी IPS बनने के पीछे की पूरी कहानी बताने लगा जिसमें बताया गया कि बेचारा मासूम मिथलेश किसी मनोज नाम के ठक के जाल में फस गया और ठकी का शिकार हो गया और पोलिस ने मिथलेश पर भरूसा जिताया उसे छोड़ दिया फिर जेल से बाहर आने के बाद फरजी आईपियस मिथलेश फिर मीडिया के सामने आया और नकली से असली आईपियस बनकर सब को दिखाने की कसम खाली लेकिन इसके कुछी दिन बाद असली IPS बनने का सपना देखने वाला मितलेश यूट्यूब करकार बनकर सामने आ गया और एक बार फिर से सब को चौका डाला फरजी IPS पर गाना लेकर आ गया और इस पूरे घटना करम के बाद पुलिस ने मितलेश के बारे में जो खुलासा किया उसने सब को चौका दिया पुलिस के चानबीन में पता लगा कि फरजी नाम से बारल हुआ मितलेश कुमार बड़ा खिलाड़ी निकला उसने सभी को अपनी बातों से और मासूम शकल से जबरदस्ट चूना लगा डाला जी हाँ मितलेश की जिस कहानी को अब तक आप सब सुनकर तरस खाते नजर आ रहे थे असल में वो कहानी ही फरजी निकली और जमुईस जीप्यों ने पूरे मामले को लेकर बड़ा खुलासा करते हुए बताया कि मितलेश कुमार की सारी कहानी जूटी और मन गढ़न थी इस मामले में जो मितलेश कुमार हैं जिन पर प्रात्मिकी दर्ज की गई है जो कांड की अभियुप्त हैं उनकी निशान देही हेतू और अनुसंधान में सहायता हेतू खैरा थाना अंतरगत जो मनोर सिंग नाम के वेक्ती जिनके बारे में उनके द्वारा बताया जा रहा कि उस वेक्ती ने उनके साथ चीटिंग की है हम लोगों ने अनुसंधानक और थाना ध्यच के साथ उस एडिया के सभी मनोर सिंग लगबत चार लोग मिले थे हम लोगों को और उनकी पहचान जो मितलेश हैं उनसे करवाई थी मितलेश के द्वारा उन चारों में से किसी की भी पहचान उस वेक्ती के रूप में नहीं की गई है जिससे उन्होंने पैसे देकर फरजी IPS का ये वर्दी ले थी साथी साथ इस मामले में अग्रेतर अनुसंधान में यह बात पता चली है कि जिस दिन मितलेश द्वारा एलिजीडली पैसे का ट्रांजेक्शन की बात बता इस मामले में एक अन्य बात आई है कि मितलेश द्वारा जो दो laq रूपे है वो अपने मामा से लेने की बात हम लोगों को बतायी गई थी परंतु उसके मामा से पूलिस की जो पूछताच है उसमें उसके मामा द्वारा ऐसे किसी भी 2 लाक रुपे एक मुस्ट भुक्तान क बात से इनकार किया गया है। मिधलेस द्वारा पूछ ताच के क्रम में दो नंबर दिये गये थे और बताये गया था कि वे दोनों नंबर मनोज सिंग के हैं। इसको जो अनुसंधान में जो बैग्यानिक दुष्टिकों से साबित करने के लायक जो साच्छे होने चाहिए वो अब तक उपलब्द नहीं हुए हैं। इस परिस्तिती में हम लोग यहां मान रहे हैं कि इस घटना में जो बाते मिधलेस के द्वारा बताई जा रही हैं वो त रफ्तारी की तलवार भी लटक रही हैं। पोलिस ने रसपूरे मामले में अपनी चानवीन और तेज कर दी हैं। देखना होगा कि पोलिस जाच में आगे क्या पाया जाता हैं। और मितलेश कुमार का आगे क्या होता है। जमूई से राकेश सिंग के रिपोर्ट बिहार त कर देखना हैं।